हेलो दोस्तों मैं आकाश्गर्ग स्वागत करता हूँ आप सभी का इस वीडियो में और मैं आज आप सभी को LIC के एक नई यूलिप प्लान इंडेक्स प्लस प्लान के बारे में बताने वाला हूँ जिसका प्लान नंबर है 873 तो LIC के ये जो प्लान है वो एक यूनिट लिंक्ट इंशोरेंस प्लान है यानि कि इसमें आपको सेविंग्स का भी बेनिफिट मिलेगा और साथी साथ इंशोरेंस कवर भी आपको मिल जाता है अगर आप इस प्लान को बाई करना चाहते हैं तो 6 फरवरी 2024 के बाद आप इसे L चाहते हैं और साथी साथ इंशोरेंस कवर का भी बेनिफिट चाहते हैं तो आप इस प्लान को बाई कर सकते हैं आईए जानते हैं कि इस प्लान में आपको क्या-क्या बेनिफिट मिल जाते हैं तो सबसे अच्छा बेनिफिट इस प्लान का यही है कि इस प्लान में जो भी आ पर increase होती है उसके बाद यहाँ पर आपको partial withdrawal का भी option मिल जाता है maturity से पहले अगर आप अपने fund को निकलवाना चाहती है तो आप अपनी policy में से partial withdrawal भी कर सकती है fifth year के बाद आप इसमें partial withdrawal कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर एक खास बात और ये भी है कि इसमें आप केवल धाई हजार पर मन से शुरुवात कर सकते हैं अगर आप पक्चिस सो रुपे या पक्चिस सो रुपे से ज़्यादा invest करना चाहते हैं तो आप इस plan को buy कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको एक tax benefit भी मिलता है कि यहाँ पर जो भी आपको maturity पर पैसा मिलेगा वो tax free होगा लेकिन यहाँ पर आपको ये ध्यान रख रहे हैं कि जो आपका analyze premium है वो धाई लाक रुपे तक का होगा तभी आपको ये tax free returns का benefit मिलेगा तो आईए यहाँ पर अब जान लेते हैं कि इस plan की आपको क्या-क्या conditions देखने को मिल जाती है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये decide करना होगा कि आप कम insurance cover चाहते हैं या ज़्यादा insurance cover चाहते हैं यहाँ पर आपको दो option मिल जाती है पहला option है 7 times of analyze premium का और जो दूसरा option है वो है 10 times of analyze premium का इन दोनों ही option में से जो भी आप option चूज करते हैं उसी के according आपका basic sum assured यहाँ पर calculate किया जाता है अभी के लिए हम मान लेते हैं कि आप 1,00,00 रुपे का सालाना premium पे करना चाहते हैं और यहाँ से आप ज़्यादा insurance cover वाला option चूज कर लेते हैं जो कि है 10 times of analyze premium तो यहाँ पर अगर हम अपने basic sum assured की बात करें तो वो यहाँ पर 10,00,00 रुपे हो जाता है यहाँ आप कह सकती हैं कि यहाँ पर आपका 10,00,00 रुपे का risk cover हो जाता है यहाँ पर आप 7 times भी चूज कर सकते हैं अपने सालाना premium का और 10 time भी चूज कर सकते हैं तो दोनों ही option में से आपको कोई एक option यहाँ पर चूज करना होगा अब यहाँ पर आपने कितना risk cover चूज किया है 7 times या 10 times उसी को ध्यान में रखते हुए minimum age और maximum age यहाँ पर बताई गई हैं अगर हम यहाँ पर entry age की बात करें तो 90 दिन से लेके 50 साल की entry age दी गई है यहाँ पर अगर आपकी age 90 दिन से 50 साल की है तो आप 7 times का option भी चूज कर सकते हैं और 10 times का भी option चूज कर सकते हैं लेकिन अगर आपकी age 51 साल से लेके 60 साल तक की है तो आपको यहाँ पर केवल और केवल एक option मिलता है जो कि है 7 times of annualized premium यहाँ पर आप समझ सकती है कि अगर आपकी एज ज़ादा होती है तो उसमें आपको LIC कम risk cover देती है तो इसलिए यहाँ पर आपको केवल 7 times of annualized premium का ही option दिया गया है क्योंकि यहाँ पर age ज़ादा हो जाती है तो आपको अपनी age के according देख लेना है कि आप कौन सा option यहाँ पर choose का सकती है उसके बाद यहाँ पर आपको minimum maturity age मिल जाती है जो कि यहाँ पर 18 साल की दी गई है यानि कि इस policy की जब भी maturity होगी उस time पर आपकी age कम से कम 18 साल की होनी चाहिए उसके बाद यहाँ पर आपको maximum maturity age भी देखने को मिल जाती है अगर आप 10 times का option चूज करते हैं तो उसमें maximum maturity age 75 years के दी गई है और अगर आप 7 times का option चूज करते हैं तो उसमें आपको maximum maturity age 85 years के देखने को मिल जाती है आपको इसमें बिल्कुल भी confused नहीं होना है जो भी आप option choose करना चाहते हैं उसी के recording यहाँ पर आपको age चेक कर लेनी है उसके बाद यहाँ पर बात आती है policy term की यानि कि कितने सालों तक आप इस policy को ले सकते हैं तो अगर यहाँ पर आपका सालाना premium 48,000 रुपे से कम है तो आप यहाँ पर 15 साल से लेके 25 साल की policy term ले सकते हैं और अगर यहाँ पर आपका सालाना premium 48,000 रुपे से ज़्यादा का है तो आप यहाँ पर 10 साल से लेके 25 साल तक की policy term चूज कर सकते हैं इनके बीच की कोई भी policy term आप चूज कर पाएगे 10 साल, 11 साल, 12 साल, 15 साल, 20 साल, जो भी आप अपने coding चूज करना चाते हैं, वो यहाँ से आप कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर बात आती है premium paying term की, यानकि इसमें आपको कितने साल policy के premium की payment करनी होगी, तो जितने साल भी आपने policy की term चूज की है, उसी के according उतने ही साल आपको यहाँ पर premium की payment करनी होगी, यह एक regular premium payment plan है, तो इसलिए आपने जितने साल की policy term चूज की है, उतने साली premium की payment करनी होगी, उसके बाद यहाँ पर बात आती है premium paying mode की, तो यहाँ पर आपको premium payment mode में 4 option मिल चाहते हैं, yearly भी आप इसका premium pay कर सकते हैं, 6 महीने में, 3 महीने में या हर महीने भी आप इस policy में premium की payment कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर बात आती है minimum premium की, यहन कि इस policy को लेने के लिए आपको कम से कम कितना premium pay करना होगा, तो अगर आप yearly इसकी payment करना चाहते हैं, तो आपका कम से कम premium 30,000 रुपे का होना चाहिए और अगर आप यहां पर हर 6 महीने में payment करना चाहते हैं तो कम से कम आपका जो premium है वो 15,000 रुपे होना चाहिए ठीक इसी तरह से अगर आप 3 महीने में pay करना चाहते हैं तो 75,000 रुपे आपका premium होना चाहिए और अगर आप मंथली pay करना चाहत यह जो premium का amount है इससे कम आप नहीं pay कर सकती हैं इससे जितना ज़्यादा आप premium pay करना चाहती हैं वो आप pay कर सकती हैं maximum premium की यहाँ पर कोई भी limit आपको नहीं मिलती हैं उसके बाद यहाँ पर आपको investment fund type के दो option मिलती हैं इन दोनों ही fund में से आपको कोई एक fund का type select करना होगा policy को लेते समय आपको बताना होगा कि आप किस fund में investment करना चाहती हैं अगर आप बाद में इसको change करना चाहती हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकती हैं जिसे हम switching of fund कहती हैं तो यहाँ पर आपको दो तरह के fund मिल जाती हैं सबसे पहले है flexi growth fund और जो दूसरा है flexi smart growth fund तो यहाँ पर इन दोनों ही option में बताया गया है कि आपका पैसा कहां पर invest किया जाता है तो यहाँ पर flexi growth fund में आप देख सकती हैं 0 से लेके 20% तक का जो amount होगा आपका उसको यहाँ पर government schemes में या corporate debt में invest किया जाएगा उसके बाद 0 से लेके 40% तक का जो आपका amount है वो यहाँ पर short term money market instruments में invest किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पर जो आपका पैसा है उसका 40 से लेके 100% तक का amount listed equity shares में invest किया जाएगा यहनि कि हम कह सकते हैं share market में invest किया जाएगा यह जो share market में आपका amount invest किया जाता है वो risk होता है और अगर हम बात करें government bonds की तो इसमें आपका जो पैसा है वो government को दिया जाता है को यहाँ पर आपका risk काफी कम होता है उसके बाद यहाँ पर जो money market instrument है उनमें भी आपका यहाँ पर minimum risk होता है तो यहाँ पर जो आपका fund है उसको तीन जंगय में invest कर दिया जाता है और उससे जो भी return आती है वो यहाँ पर आपको मिल जाती है तो यहाँ पर आप इनका objective भी देख सकती है जो भी national stock exchange nifty hundred का index है उसमें 100 company होती है उनमें से यहाँ पर कुछ selected stock को खरीदा जाएगा और वहाँ से जो आपको benefit मिलेगा वो आपको यहाँ पर दे दिया जाएगा ठीक इसी तरह से flexi smart growth fund है लेकिन यहाँ पर एक change किया गया है कि इसमें जो आपकी investment होती है वो NSC के nifty 50 index में होती है जिसमें top 50 companies शामिल होती है तो यहाँ पर आपको यह देखना है कि आप nifty 50 index की companies में अपने पैसे को investment करवाना चाहती है या फिर nifty hundred के index में अपने पैसे को invest कराना चाहती है nifty hundred index में यहाँ पर 100 company होती है और nifty 50 index में 50 company होती है तो यहाँ पर इन दोनों ही investment option में से कोई आप एक option चूज कर सकते हैं Nifty 50 index ये Nifty 100 index के बारे में आप Google से और भी information ले सकते हैं आईए अब एक example की मदद से समझते हैं कि ये पूरा plan कैसे काम करता है तो example समझने के लिए हम मान लेते हैं जो आपकी age है वो 34 years की है और यहाँ पर आप जो policy term लेना चाहते हैं वो 21 साल की policy term लेना चाहते हैं अगर यहाँ पर हम premium paying term की बात करें तो वो भी हमारा यहाँ पर 21 साल का हो जाता है उसके बाद हम यहाँ पर बात करे premium की तो हम माल लेते हैं कि एक लाक रुपे का सालाना premium हम इसमें pay करना चाहते हैं और उसके बाद हमें जो भी हमारा basic submission का option था वो choose करना होगा जो कि हमारे पास दो option थे 7 times और 10 times तो उसमें से हम माल लेते हैं कि हम 10 times of analyze premium का option यहाँ पर choose करना चाहते हैं उसके बाद हम यहाँ पर अपना investment fund type भी बताना होगा कि हम दोनों ही fund में से किस fund में अपने पैसे को invest करवाना चाहते हैं तो अभी के लिए हम माल लेते हैं कि हम अपने पैसे को flexi smart growth fund में invest करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर जब भी आप अपनी policy ले गें उस time पर आपको 1,00,000 रुपे का yearly premium पे करना होगा यहाँ पर 1,00,000 रुपे का premium हमने choose किया था इसलिए हमें आने वाले 21 सालों तक इस policy के premium की payment करनी होगी जो कि सालाना 1,00,000 रुपे का हो जाता है अब यहाँ पर जो भी यह 1,00,000 रुपे का amount है उसमें से LIC कुछ charges को deduct कर लेती है वो charges होते हैं premium allocation charges, policy administration charges, mortality charges, fund management charges तो उसके बाद जो आपका पैसा है वो stock market में लगा दिया जाता है यहाँ हम कह सकती है equity market में लगा दिया जाता है तो यहाँ पर जब हमारी policy के 21 साल पूरे हो जाती है तो यहाँ पर इस policy की maturity हो जाती है और maturity के time पर आपके fund value के साथ सत आपको अपने mortality charges भी refund में मिल जाती है तो यहाँ पर अगर आप अपने सारे premium की payment कर देती है तो आपके जो mortality charges LIC ने deduct किये थे वो charges LIC आपको refund कर देती है maturity के समय पर अब यहाँ पर आप ज़रूर जानना चाहते होगे कि यह fund value क्या होती है तो LIC आपके पैसे को market में invest करती है और उसकी यहाँ पर एक fund value होती है यहाँ हम कह सकते हैं उसका total amount होता है तो यहाँ पर यह charges deduct करने के बाद जो भी आपका पैसा invest किया गया है और उस पर जो भी आपको interest मिला है या जो भी उसका profit मिला है वो अगर हम total कर देते हैं तो वो amount आपके fund value बन जाती है तो यहाँ पर जो भी with profit या with interest amount जो भी होगा उसको हम यहाँ पर fund value कहते हैं अब यहाँ पर यह आपकी fund value कितनी होगी वो depend करेगी market पर क्योंकि यहाँ पर आपका जो पैसा है वो equity funds में लगा दिया जाता है इसलिए जो भी वहाँ से return आती है उसी के code यहाँ पर यह amount आपको मिलने वाला है यहाँ पर यह fund की value कितनी होगी वो आप अपने LIC के customer portal पर जाके check कर सकते हैं जो भी उसकी value होगी वो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है गारेंटीड एडिशन कितना होता है वो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं तो यहाँ पर आपके 6th policy year के end में 3% का गारेंटीड एडिशन किया जाएगा अगर आपका यहाँ पर annualize premium 48,000 रुपे से कम का है और अगर आपका यहाँ पर annualize premium 48,000 रुपे से जादा का है तो 6th policy year के end में 5% का गारेंटीड एडिशन किया जाएगा ठीक इसी तरह से आपकी policy के 20-वे साल के end में 15% गारेंटीड एडिशन किया जाएगा या फिर 25% गारेंटीड एडिशन किया जाएगा अगर आपकी यहाँ पर policy का premium 48,000 रुपे से जादा का है तो तो यहाँ पर आपकी policy में कितना गरेंटीड एडिशन होगा वो आप स्क्रीन पर देख सकती है यह हमने बात तब की है जब policy holder के साथ कोई भी दुरगटना नहीं होती है आईए अब बात करते हैं कि अगर इनके साथ कोई दुरगटना हो जाती है या इनकी देथ हो जाती है तो उस case में इनके nominee को क्या benefit मिलता है तो यहाँ पर अगर हम माल लेते हैं कि थर्ड एर में इनकी policy holder की देथ हो जाती है तो उस time पर यहाँ पर तीन calculation की जाती है उन तीनों ही calculation में से जो भी ज़्यादा amount आता है वो उस policy holder के nominee को मिल जाता है तो यहाँ पर सबसे पहली calculation बताई गई है वो है basic sum assured reduced by any partial withdrawal made during the two years period immediately preceding the date of death तो यहाँ पर आपके basic sum assured में से partial withdrawal का amount reduce कर दिया जाएगा यहाँ पर जो हमारा basic sum में sure था वो यहाँ पर 10 लाक रुपे का था उसके बाद यहाँ पर दूसरा जो option है वो यहाँ पर आपकी unit fund की value देखी जाती है तो यहाँ पर equity market के according जो भी आपकी fund value होगी उसकी value चेक की जाएगी कि वो value amount कितना है और उसके बाद यहाँ पर जो भी total premium LIC ने receive किया है उसका 105% किया जाता है तो इन तीनों ही calculation में से जो भी amount higher आएगा वो आपके nominee को दे दिया जाता है अभी के लिए हमारे example के according जो ज़्यादा amount आएगा वो आएगा basic submission जो कि यहाँ पर 10 लाग रुपे का हो जाता है तो यहाँ पर death के case में 10 लाग रुपे का amount इनके nominee को मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पर बात आती है कि इसमें आपको कितने charges पे करने होती है तो यहाँ पर हमने देखा था कि जो भी आप premium pay करती है उसमें से LIC कुछ charges को deduct करती है और उसके बाद जो आपका पैसा है वो invest कर दिया जाता है तो यहाँ पर सबसे पहले LIC जो charge deduct करती है वो है premium allocation charges जो कि आप screen पर देख सकती है first year कितना premium allocation charges होगा second से fifth year कितना charges होगा और उसके बाद आपको कितने charges deduct ही जाएगे वो सबी आप screen पर देख सकते है इस policy को आप online भी ले सकते हैं और offline भी ले सकते हैं इसलिए यहाँ पर अलग-अलग percentage दी गई है उसके बाद यहाँ पर आपको policy administration charges भी pay करने होती है first five years में आपको कोई भी charges पे नहीं करने है उसके बाद sixth year और seventh year के बाद आपको यह charges पे करने होगी तो यहाँ पर उसके बाद आपको mortality charges भी pay करने होती है तो यहाँ पर जो भी आपको insurance cover provide किया जाता है उसके कुछ charges होती है या उसकी कुछ fees होती है उसे हम mortality charge कहते हैं तो यहाँ पर यह आपकी age पर depend करता है, और आपके risk cover पर depend करता है, उसी के according यह mortality charges deduct किये जाती है, उसके बाद यहाँ पर आप अपनी policy में accidental benefit rider भी ले सकते हैं, अगर आप अपनी policy में accidental benefit rider लेती हैं, तो उसके charges भी यहाँ पर आपको pay करने होती हैं, जो कि यहाँ पर देख सकत होती हैं, 40 पैसा per thousand सम में शोड लिखा हुआ हैं, और अगर आप एक police personal हैं, तो आपको 80 पैसा per thousand सम में शोड इसका pay करना होता है, उसके बाद आपको यहाँ पर fund management charge भी pay करने होती हैं, तो यहाँ पर जो भी आपका यह fund होता है, उसको manage करने के लिए कुछ fund manager होती हैं, तो काम यह होता है कि आपके fund को manage करना, time पर कौन से share में invest करना है और कौन से share में invest नहीं करना है, वो उस पूरी process को manage करते हैं, तो यहाँ पर जो भी यह fund management charges हैं, वो आप screen पर देख सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको switching charges भी देखने को मिल जाते हैं, मैंने आपको बताया था कि आप एक fund type से दूसरे fund type में भी switch कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप एक fund type से दूसरे fund type में switch करते हैं, तो उसके लिए भी आप पर charges दिये गए हैं, जो कि 100 rupees पर switch लिखा गया हैं, यहाँ पर आपको 4 switches free में मिलते हैं, जो कि आप एक policy year में ले सकते हैं, उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप अपनी psychology में partial withdrawal भी कर सकती हैं जो कि policy के 5th year के बाद आप सकती है, तो अगर यहाँ पर आप अपना partial withdrawal करती हैं तो यहाँ पर आपको 100 rupees पर withdrawal pay करना होगा, अगर आप यहाँ पर साल में 2 बार partial withdrawal करती हैं तो दो बार आपको ये amount pay करना होगा उसके बाद यहाँ पर आपको miscellaneous charges भी देखने को मिल जाते हैं अगर आप अपनी policy में कुछ alteration कराती हैं जैसे कि premium का mode change कराना तो उस case में आपको 100 रुपीज की fees pay करनी पड़ सकती है तो इस तरह के कुछ miscellaneous charges भी आपको यहाँ पर pay करने होगी उसके बाद यहाँ पर बात आती है partial withdrawal की तो यहाँ पर जब आपकी policy के 5 साल का login period कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आप अपनी policy में से partial withdrawal कर सकती हैं यानि कि कुछ amount अपनी policy में से आप निकाल सकते हैं उसकी यहाँ पर कुछ condition दी गई है कि उस time पर जो आपकी minimum age है वो 18 साल की होनी चाहिए या उससे ज़्यादा की age आपकी होनी चाहिए उसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि आपको यहाँ पर एक fix amount withdraw करना होगा या फिर आपके fund की कुछ units हैं उनको आपको यहाँ से withdraw करना होगा उसके बाद यहाँ पर कहा गया है कि जो भी amount आप partial withdrawal करते हैं उसमें से जो भी guaranteed edition है वो भी उसके according यहाँ पर कम कर दिया जाता है साथ यहाँ पर partial withdrawal के charges दिये गए हैं और यहाँ पर आप कितना partial withdrawal कर सकते हैं उसकी percentage भी दी गई हैं तो यहाँ पर अगर आप 6th year से लेके 10th year के बीच में partial withdrawal करना चाहते हैं तो 35% अपने unit fund का आप partial withdrawal कर सकते हैं तो यहाँ पर जो आपको percentage दी गई है उसी के according आप यहाँ पर partial withdrawal कर पाएगी तो उसके बाद यहाँ पर बात आती है surrender की तो यहाँ पर लिखा गया है कि आप policy term में कभी भी अपनी policy को surrender कर सकते हैं पहले 5 साल में भी अपनी policy को surrender कर सकते हैं और 5 साल का जो लोकिन period है उसके बाद भी अपनी policy को surrender कर सकते हैं अगर आप यहाँ पर 5 साल बाद जो कि आपका लोकिन period है उसके बाद surrender करते हैं तो जो भी आपकी fund value है वो यहाँ पर आपको मिल जाती हैं लेकिन अगर आप यहाँ पर 5 साल से पहले अपनी policy को surrender करते हैं तो उस case में जो भी आपके policy का amount है वो एक discontinued policy fund में चला जाता है और उस amount में से आपके कुछ discontinuance charges भी deduct कर लिये जाते हैं जब यह charges deduct कर लिये जाते हैं उसके बाद आपको कोई भी insurance cover नहीं मिलता है और ना ही कोई rider का cover मिलता है और जब आपका यह locking period खतम हो जाता है उस time के बाद आपका जो पैसा है वो policy holder को मिल जाता है या फिर उनके nominee को मिल जाता है अब यहाँ पर जरूर आप जानना चाहते होगे कि यह discontinuance charges कितने होते हैं तो आईए एक पर देख लेते हैं कि यह जो discontinuance charges है वो यहा पर आप screen पर देख पाएगे इसको हम ज्यादा discuss नहीं करेगे क्योंकि यह उन लोगों के लिए हैं जो policy को continue नहीं करना चाहते हैं अब यहाँ पर बात आती है कि अगर आप अपने पहले 5 सालों में ना ही अपनी policy को surrender कराती हैं और ना ही continue करते हैं तो उस case में क्या होगा तो उसके बाद जो आपका पैसा है वो आपको refund कर दिया जाता है अब यहाँ पर देखा जाएगा कि जो आपकी policy है वो discontinue कब हुई है पहले 5 सालों के दराना आपकी policy discontinue हुई है या 5 साल पूरे होने के बाद आपकी policy discontinue हुई है उसी के according यहाँ पर आपकी charges deduct किये जाएगे और उसी के according यहाँ पर आपको benefit मिलते हैं अब पहले 5 सालों में आपकी कितने charges deduct किया जाएगे और क्या क्या आपको benefit मिलेगे वो यहाँ पर आप देख सकते हैं और 5 साल के बाद यहाँ पर discontinue होने पर आपको क्या benefit मिलेगे और कितना amount आपको मिलेगा वो आप यहाँ पर check कर सकत हैं साथी साथ यहांपद पर आपको टॉप को इंक्रीयस करना तो वह आप यहांंपद पर छोड़ पर नहीं है केवल और केवल यहांपद आपको पार्चल वेडरोल का ही ऑप्शन मिलता है उसके बाद यहांपद पर आप जरूर जानना बाकिये premium payment option choose किये हैं तो उसमें आपको 30 दिन का grace period मिल जाता है उसके बाद यहाँ पर बात आती है revival की तो यहाँ पर अगर आपकी policy lapse हो जाती है या discontinue हो जाती है तो उस case में 3 साल के अंदर अंदर आप अपनी policy को revive भी कर सकते हैं और अगर यहाँ पर आपकी policy discontinue हो चुकी है और उसे आप revive करते हैं तो revival के time पर जो भी आपके discontinue charges हो गई वो आपके policy में फिर से add कर दिये जाते हैं साथ यहाँ पर policy के discontinue होने के बाद अगर आपके कोई guaranteed addition मिलने थे तो वो भी आपको यहाँ पर अपने policy revive करने के बाद मिल जाते हैं तो यहाँ पर इस plan में आपको यह सबी benefits मिल जाते हैं तो यहाँ पर मैं उमीद करता हूँ कि आपको LIC के index plus plan के पूरी information मिल गई होगी यहाँ पर इस plan में जो भी surrender का option था या फिर जो भी discontinuous का option था उसको हमने जादा detail में discuss नहीं किया है क्योंकि यहाँ पर काफी तरह के charges दिये गई हैं और काफी तरह के percentage दी साने से समझ पाएगी तो मैं उमीद करता हूँ आपको इस plan की बाकी सारी information समझ में आगी होगी फिर भी अगर आपको कोई doubt है तो आप मुझसे comment में पूछ सकते हैं मैं जल्दी से जल्दी उसका reply आपको करता हूँ इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा क कि यह जो आपका पैसा है वो equity में invest किया जाता है तो आप अपने पैसे को mutual fund में भी invest कर सकते हैं जिसमें यहाँ पर low risk होता है अब यहाँ पर mutual fund में investment कैसे करनी है उसके लिए मैं already course बना चुका हूँ तो अगर आप वो course देखना चाहती हैं तो इस वीडियो के description box में से उस course क information आप ले सकती हैं तो मैं उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई होते इस वीडियो के like जरूर किजिएगा साथी साथ आप हमारी चैनल को subscribe कर सकती हैं ताकि इस तरह की latest videos आप सभी को मिलती रहें धन्यवाद